During pregnancy अगर आपके साथ भी ये सब होता है तो आपने हंड्रेड परसेंट जो है baby boy को कंसीव किया है। तो चलिए वो कौन कौन सी चीज़ें हैं इसके बारे में हम लोग जानेंगे। और फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को हो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। और प्रेगनेंसी से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, आप जो है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं उसके रिप्लाई देने की ज़रूर कोशिश करूँगी और उसके ऊपर जो है वीडियोज़ भी बनाने की कोशिश करूँगी। तो आपके कोई भी क्वेश्चन हो आप जो है मुझे कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं जो है कौन ऐसे ऐसे लक्षण हैं और ये वो क्या चीज़ें हैं जो ओल्ड वाइफ्स बोलती हैं जिसके हम लोग ये जान सकते हैं कि हमने जो है हंड्रेड परसेंट जो है baby boy को कंसीव किया हुआ है। तो सबसे पहले जानते हैं कि बहुत से ओल्ड वाइफ्स ऐसे बोलते हैं, बहुत से लोग ऐसे बोलते हैं कि जब भी हमें जो है मीठा खाने का मन करता है तो हमने जो है बेबी गर्ल को कंसीव किया हुआ है, और जब भी हमें जो है तीखा खाने का तीता खाने का मन करता है तो हमने जो है baby boy को कंसीव किया हुआ है। तो इस बात में जो है कितनी सच्चाई है और इसमें साइंटिफिक रीज़न क्या है? तो सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि जब मेरी प्रेगनेंसी थी तो मुझे जो है मीठा खाने का बहुत ही अधिक मन करता था और मैंने जो है baby boy को कंसीव किया हुआ था। तो जो है मीठा और तीखा ये जो है आपके मूड के ऊपर डिपेंड करता है। आपके जब उस समय जो है मूड स्वेलिंग होते रहती है और उस समय जो है जब प्रेगनेंसी होती है तो हमें बहुत सारे ऐसे फूड्स खाने के मन करते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो है जो हमें पहले से पसंद नहीं होते हैं, लेकिन जब प्रेगनेंसी होती है तो उस टाइम में जो है वो चीज़ें हमें बहुत ही अच्छे लगने लगती हैं। जैसे कि है पहले जो हमें मीठा पसंद नहीं होता है, लेकिन जैसे ही प्रेगनेंसी होती है उस टाइम हमें जो है बहुत अधिक उन चीज़ों को खाने की कार्विंग होने लगती है। ऐसे ऐसे फूड्स खाने को मन करते हैं जो हमें पहले जो है प्रेगनेंसी से पहले जो है बिल्कुल भी पसंद नहीं रहते हैं। तो उस समय जो है बहुत ही कार्विंग होती है हर एक खाने की चीज़ों को लेकर। तो इसमें कहीं भी जो है साइंटिफिक रीजन जो है नहीं माना गया है कि मीठा खाने से जो है मीठा खाने का मन करता है तो हमें जो है baby boy बेबी गर्ल हमने जो कंसीव किया है, और जो है तीखा खाना तीखा जो पसंद है तो हमने baby boy को कंसीव किया हुआ है। मेरे टाइम में जो है मैं जो है मुझे मीठा खाने का बहुत ही अधिक मन करता था और सारे प्रेगनेंसी के टाइम में जो है सारे ऐसे फूड्स जो है जो खाने की कार्विंग ज़्यादा होने लगती है, लेकिन मैंने जो है baby boy को ही उस टाइम पे कंसीव किया हुआ था। तो इसमें कहीं भी कोई साइंटिफिक रीज़न नहीं है, ये बस एक प्रेगनेंसी के टाइम में जो है फूड खाने की कार्विंग होने लगती है। बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जिसे हमने खाने की बहुत अत्यधिक लालसा और मन करने लगता है। उसके बाद जो है ग्रोथ का होना दूसरा जो लक्षण है। तो क्या होता है कि जो है मतलब प्रेगनेंसी होती है तो उस टाइम जो है हमारे हेयर जो है देखिएगा बहुत ही अच्छे हो जाते हैं, बहुत ही चमकदार, मुलायम, घने, बहुत ही अधिक हो जाते हैं। तो आपके बाल जो है अत्यधिक चमकदार, मुलायम और घने हो गए हैं तो आपने जो है baby boy को कंसीव किया हुआ है। और अगर बाल अत्यधिक झड़ रहे हैं तो आपने जो है बेबी गर्ल को कंसीव किया हुआ है। तो चलिए जानते हैं इसमें क्या साइंटिफिक रीजन है और इसमें कितनी सच्चाई है। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं, प्रेगनेंसी के टाइम में जो है हम लोग बहुत सारे ऐसे फूड्स खाते हैं, प्लस जो है हम लोग आयरन कैल्शियम की गोली तो लेते रहते हैं। जिनको बी पी की प्रॉब्लम है वो गोली भी चलती है, थायराइड की प्रॉब्लम है वो वो भी गोली चलती है। तो इस समय जो है आयरन कैल्शियम हम लोग भरपूर मात्रा में लेते हैं और जब भी हम आयरन कैल्शियम्स लेते हैं तो उस समय जो है हमारे स्किन, बाल और बहुत ही अच्छे हो जाते हैं, बाल के ग्रोथ भी बहुत अच्छे होने लगता है प्रेगनेंसी के टाइम में ये आयरन की गोली खाने से। और इस समय जो है मतलब कैल्शियम खाने से, फॉलिक एसिड खाने से जो है हमारे हेयर के ग्रोथ बहुत ही अच्छे हो जाते हैं, फेस में भी ग्लो आने लगता है। तो जो है इसमें भी कहीं ना कहीं जो ओल्ड वाइफ्स ऐसा बोलती हैं कि बाल जो है चमकदार, घने, मुलायम हो गए हैं तो हमने जो है baby boy को कंसीव किया हुआ है, और बाल अत्यधिक झड़ रहे हैं तो हमने जो है बेबी गर्ल को कंसीव किया हुआ है। तो इसमें भी कहीं भी कोई साइंटिफिक रीजन नहीं है और इसमें भी कहीं भी कोई सच्चाई नहीं है। तो मैं अपने टाइम की भी बात बताती हूँ कि जब मैंने baby boy को कंसीव किया हुआ था तो मेरे बाल भी बहुत ज़्यादा चमकदार, घने, मुलायम हो गए थे और बाल बिल्कुल भी नहीं झड़ते थे। लेकिन ये लक्षण कुछ ना कुछ मेरे साथ सटीक बैठा था। लेकिन इसका एक साइंटिफिक रीजन ये भी हो सकता है कि जैसे कि मैंने बताया कि उस समय हम लोग आयरन कैल्शियम की गोली बहुत ज़्यादा खाते हैं और बहुत अच्छे अच्छे फूड्स उस समय खाते हैं, ड्राई फ्रूट्स वगैरह खाते हैं, इससे जो है हमारे बाल जो है बहुत ही अच्छे हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही प्रेगनेंसी होती है, डिलीवरी हो जाती है, उसके बाद हमारे बाल बहुत अत्यधिक झड़ने लगते हैं, क्योंकि मेरे साथ भी जो है ऐसा ही हुआ था। उसके बाद जो लक्षण है, कई महिलाएं ऐसा बोलती हैं कि जो है मतलब वेट पुट ऑन हो गया है, पेट का आकार ज़्यादा बड़ा हो गया है, कमर का आकार ज़्यादा बड़ा हो गया है, तो हमने जो है baby boy को कंसीव किया हुआ है और जो है मतलब पेट का आकार कम दिख रहा है, पेट कम दिख रहा है, कमर कम दिख रहा है और जो हमने ज़्यादा वेट पुट ऑन नहीं किया है तो हमने जो है बेबी गर्ल को कंसीव किया हुआ है। तो चलिए इसके बारे में भी हम लोग जानते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि जब हम लोग जो है जैसा इस समय जो है प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन सारे इस समय जो है भरपूर मात्रा में लेते हैं और प्रेगनेंसी के टाइम में जो है वेट पुट ऑन होता ही है। तो ये दस बारह किलो वजन जो है हर एक महिलाओं का इस समय जो है वेट पुट ऑन हो जाता है। तो कई महिलाओं में होता है कि देखिएगा कि उनका जो है पेट बहुत ही कम दिखता है, लगता ही नहीं है कि वो जो है प्रेग्नेंट है, प्रेगनेंसी है। क्योंकि मैंने मैंने भी कई महिलाओं को ऐसा देखा है कि सात मंथ चल रहा है, आठ मंथ चलने वाला है, लेकिन पेट बिल्कुल भी समझ में ही नहीं आता है कि वो जो है प्रेग्नेंट है। बट कई महिलाओं को मैंने ऐसा देखा है कि दो तीन महीना ही लग गया है और चार महीना ही लग गया है, लेकिन जो है उस समय जो है इनका पेट का आकार बहुत ही बड़ा दिखने लगता है।
तो इसमें भी कहीं ना कहीं लोग ऐसा मानते हैं, ओल्ड वाइफ्स ऐसा बोलती हैं कि जो है पेट का आकार बड़ा दिखता है, आगे की तरफ झुका हुआ दिखता है, तो जो है और कमर का साइज भी बड़ा दिखता है, तो हाँ उस समय जो है हमने जो है बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ है। और जिन महिलाओं का पेट छोटा दिखता है, कम दिखता है, पेट बिल्कुल समझ में नहीं आता है, तो उन्होंने जो है बेबी गर्ल को कंसीव किया हुआ है। तो ये लक्षण जो है कई कुछ ही महिलाओं के साथ ये सटीक बैठता है और कई कुछ महिलाओं के साथ ये लक्षण सटीक नहीं बैठता है। लेकिन इसमें जो है वेट पुट ऑन के बात बारे में जैसे मैंने बताया, तो इस समय वेट पुट ऑन होता ही है, हर एक महिलाओं का जो इसमें वेट पुट ऑन होता है, लेकिन कई महिलाओं का पेट दिखता है और कई महिलाओं का पेट जो है इस टाइम में नहीं दिखता है। तो ये लक्षण जो है कुछ महिलाओं के साथ कुछ ना कुछ सटीक बैठ जाते हैं। तो मेरे टाइम में भी क्या हुआ था कि मेरा पे जब मैंने बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ था तो मेरा जो है पेट बड़ा दिखता था, प्लस कमर भी बड़ा दिखता था। तो जो है उस समय जो है मैंने बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ था। तो ये लक्षण कुछ कुछ महिलाओं के साथ जो है सटीक बैठ जाता है। तो इसमें भी कोई साइंटिफिक रीजन नहीं है कि जो है पेट बड़ा दिख रहा है तो जो है मतलब बेबी बॉय कंसीव हो रहा है और छोटा दिख रहा है तो बेबी गर्ल कंसीव हुई है, ऐसा इसमें कोई साइंटिफिक रीजन नहीं है। और वेट पुट ऑन होना प्रेगनेंसी में होता ही है, क्योंकि तीन किलो तक का तो, तो हमारा बेबी ही नाइन मंथ तक हमारे मतलब गर्भाशय में हो जाता है। तो गर्भाशय का वेट प्लस जो है प्लेजेंटा का वेट उस समय रहता है, प्लस बेबी का वेट रहता है, और बेबी जो है पूरा वाटर में रहता है, वाटर लेवल में ही रहता है, तो प्लस वाटर का वेट, इन सब को मिलाकर जो है हमारा वेट जो है आराम से दस बारह किलो जो है वेट पुट ऑन हो जाता है। तो इसमें भी कोई कहीं भी साइंटिफिक रीजन नहीं है। तो फ्रेंड जो है आज के वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं और और अधिक जानकारी के लिए, प्रेगनेंसी से रिलेटेड जानकारी के लिए आप मेरे वीडियो को जो है सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, thank you.